आजादी के बाद संभवतः ये पहली बार है, पहली बार है कि टमाटर के लिए बाउंसर लगाने पड़ रहे हैं, टमाटर को सुरक्षा देनी पड़ रही है, टमाटर खतरे में आ गया है। जो एक नारा चलता है ना, हिंदू खतरे में है, हिंदू खतरे में है या नहीं है मालूम नहीं, लेकिन टमाटर जरूर खतरे में है। और टमाटर कहां खतरे में है? टमाटर खतरे में है माननीय यशस्वी, ओजस्वी, तेजस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र, उनकी डबल इंजन की सरकार वाराणसी के अंदर टमाटर खतरे में आ गया है। और टमाटर के लिए सिक्योरिटी गार्ड लगाने पड़ रहे हैं, टमाटर के लिए बाउंसर लगाने पड़ रहे हैं, और दुकानदार को लिखना पड़ रहा है कि पहले पैसा दो, बाद में टमाटर लो, टमाटर और मिर्च को हाथ नहीं लगाना, यह कहना पड़ रहा है। और यहां पर अगर कोई आ रहा है तो उसको सिक्योरिटी गार्ड रोक रहे हैं और सिक्योरिटी गार्ड कह रहे हैं कि पहले पैसा दो, फिर बताओ टमाटर कितने चाहिए, तब आपको टमाटर मिलेंगे। वाराणसी की खबर है और आज ये 9 जून की, 9 जून की आज की खबर है, 9 जुलाई की, माफ कीजिए, 9 जुलाई की आज की खबर है। वाराणसी में टमाटर की सुरक्षा के लिए दुकानदार ने रखा बाउंसर, बोला लूट के डर से सुरक्षा जरूरी है। यह हालत हो रही है। और वो लोग, वो लोग जो व्हाट्सएप के ऊपर बताते थे कि आएगा तो मोदी ही, ये 10 तरीके देखिए, वो लोग आज व्हाट्सएप के ऊपर भेज रहे हैं और बता रहे हैं कि टमाटर की जगह पर ये 10 चीज इस्तेमाल कर लीजिए। इतनी खराब हालत है, इतनी खराब हालत है। जो कहते थे आएगा तो मोदी ही, व्हाट्सएप पर भेजते थे और 10 तरीके बताते थे, 10 जो है कारण बताते थे, 370 राम मंदिर, ये वो, ये वो, यूसीसी, मुसलमान, चूड़ी टाइट, ये वो, सारी बात जो बताते थे। अब वो कह रहे हैं टमाटर नहीं, टमाटर की जगह पर ये रखिए, ये इस्तेमाल करिए, ये इस्तेमाल करिए, ये इस्तेमाल करिए। वो व्हाट्सएप के ऊपर अब ये बता रहे हैं टमाटर 120 रुपए किलो से जो है वो ज्यादा का, ये 10 दिन पुराना भाव बता रहा हूं। अब करीब करीब जो रेडी पटरी का जो भाव है वो 160 रुपए किलो के ऊपर है। और अगर आप रिलायंस के उसमें चले जाएंगे, सफल का जो, जो मॉल वगैरह है या जिसमें बिकते हैं शोरूम वगैरह, उसमें चले जाएंगे तो 200 रुपए के करीब टमाटर मिलेगा। अब ये जो यहां पर जो खबर है, आपको लगे कि ये खबर जो है वो मैं केवल और केवल ऐसे ही बता रहा हूं। तीन तीन लाख रुपए के टमाटर रातों रात चोरी हो रहे हैं। अब बताइए, रातों रात तीन तीन लाख रुपए के टमाटर चोरी हो जाएंगे तो आदमी जो है वो बाउंसर रखेगा कि क्या रखेगा?
कैसे जो है वो तीन तीन लाख रुपए के टमाटर का जो है वो भुगतान वो खुद से करेगा। और इसीलिए आज देखिए हिंदू खतरे में है कि नहीं है, लेकिन टमाटर ज़रूर खतरे में है और इसीलिए आप देख रहे हैं बाउंसर रखने पड़ रहे हैं। अब मैं एक एक करके आपको खबरें दिखाता हूँ। मैं बताइए जो आपको खबर कि तीन तीन लाख रुपए के चोरी हो रहे हैं, ये आप देखिए कर्नाटक में बढ़ती कीमत के बीच में खेत से तीन लाख रुपए के टमाटर चोरी हो गए। पुलिस के मुताबिक तीन लाख रुपए के नब्बे टमाटर नब्बे टमाटर के बॉक्स चोरी हुए हैं। बॉक्स के अंदर जो है वो टमाटर रखे हुए थे और उनको चोरी करके लेकर के चले गए। गोल्ड की तरह से चोरी हुई, कर्नाटक के खेत से उड़े दो दशमलव सात यानी करीब तीन लाख रुपए तक के टमाटर जो है वो चोरी हो गए हैं। बॉक्स में रखे हुए थे। ये तेलंगाना की खबर है, ये जो है वो कर्नाटका की खबर है। और महबूबाबाद बाद ज़िले के अंदर पुलिस ने बताया कि घटना जो है वो दोरकनाकल मंडल में हुई है, पांच जुलाई की रात को हुई है। और सब्ज़ी विक्रेता ने कहा कि उसी दुकान से दो बॉक्स रखे हुए थे, 20 किलोग्राम वज़न के टमाटर और लगभग 35 किलोग्राम वज़न के जो है वो चार अन्य सब्ज़ियाँ भी अज्ञात चोर ले गए हैं। तो आज मोदी जी के राज में आज भारत का पूरी दुनिया में ऐसा डंका बज रहा है कि टमाटरों तक के लिए बाउंसर रखने पड़ रहे हैं और लाखों लाखों रुपए के टमाटर जो है वो चोरी हो जा रहे हैं। आज चेन छीन करके भागने की ज़रूरत नहीं है, आपके हाथ में एक किलो जो है वो टमाटर की थैली होगी, उसको लेकर के भाग जाएँगे। युवक ने दुकानदार को साथियों संग पीटा और चार किलो टमाटर लूट करके ले गए। ये देखिए खबरें जो है सुनने में तो ऐसी लगती है कि ओहो ऐसा थोड़ी ना होगा, लेकिन ये न्यूज़ 18 की खबर है। एक भी खबर मैं ऐसी नहीं बता रहा हूँ जो फर्जी हो या मैं अपनी तरफ़ अपनी तरफ़ से बता रहा हूँ। जो खबर है और न्यूज़ 18 तो जो है मोदी जी को क्यों ऐसा जो है वो बदनाम करेगा, ये इंटरनेशनल साजिश कम से कम न्यूज़ 18 तो नहीं करेगा। अब एबीपी न्यूज़ की देखिए, प्रयागराज में सब्ज़ी विक्रेता की पिटाई कर टमाटर लूट ले गए दबंग, इस वजह से भड़का गुस्सा। प्रयागराज का नाम बदल दिया था, देखिए पहले इलाहाबाद था, उसमें टमाटर जो है वो बहुत महँगे थे, लूट लूट होती थी, डकैती होती थी, लेकिन अब प्रयागराज नाम कर दिया, टमाटर सस्ते हो गए हैं, लूट जो है बिल्कुल खत्म हो गई। लेकिन खबर को देखेंगे तो बात बिल्कुल उल्टी है। तो ये सारी खबरें जो हैं, सब्ज़ी विक्रेता को पीट पीट करके टमाटर ले गए, पिता पुत्र समेत तीन पर केस दर्ज, मुख्य आरोपी गिरफ़्तार, गिरफ्तारी भी हुई है। तो हर जगह खबरें आप देख रहे हैं, ये खबरें बता रही है कि कैसा डंका बज रहा है, कैसे जो है वो हालत है। एक दुकानदार ने अनोखा ऑफ़र दिया, मोबाइल खरीदने पर दो किलो टमाटर फ्री मिलेगा, ये स्कीम चला दी उसने। ये देखिए आप, मोबाइल खरीदिए, मोबाइल खरीदने के ऊपर जो है ये अशोक नगर के अंदर ही मोबाइल खरीदने पर दो किलो टमाटर जो है फ्री मिलेगा। एक मोबाइल यहाँ पर, ये मध्य प्रदेश की खबर है, यहाँ पर इस जो दुकानदार है इसने कहा कि दो किलो टमाटर, ये अलग है, ये अलग है।
अब इसके बाद में कुछ और खबर देखिए। अब जो है आप कहेंगे कि देखिए ये तो बड़ा जो है शरारती तरीका सा हो गया कि आप जो है इतनी बिल्कुल मजाकी ढंग से जो है चीजें बता रहे हैं। दो किलो टमाटर ले गए, चार किलो टमाटर ले गए, दो किलो टमाटर मोबाइल खरीदने पर फ्री मिलेंगे। अब भला ऐसा थोड़ी ना कि किसी को दो किलो टमाटर चाहिए हो तो मोबाइल खरीद करके ले आएगा। ये तो जो है मजाकिया खबर हो गई। तो चलिए भाई अब आपको सीरियस खबर बता देते हैं। और जो लोगों को लग रहा हो, जो अभी भी व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर जो है वो मोदी जी की जय जयकार करते हुए भेज रहे हो कि टमाटर अगर महंगा हो गया है तो चलिए किसान का फायदा हो रहा है, तुम्हारे पेट में दर्द क्यों हो रहा है? बहुत सारे लोग जो है नीचे इसी वीडियो के नीचे आकर के कमेंट करेंगे कि इनको अगर किसानों के दाम आमदनी बढ़ाएं तो दिक्कत है, और अब टमाटर महंगा बिक रहा है तो किसान की जेब में पैसा जा रहा है तो इनको दिक्कत है। बहुत सारे लोग जो है मेरा नाम लिख लिख करके जो है गालियां देंगे, तो उनको समझा, उनको समझाता हूं और वो लोग समझ लें कि आज जो पैसा बढ़ रहा है, जो दो सौ रुपए किलो तक टमाटर पहुंचने को जा रहा है, वो पैसा किसान के पास नहीं पहुंच रहा है। अगर किसान के पास दो सौ रुपए तक का टमाटर का पैसा पहुंच रहा होता तो किसान टमाटर को फेंकता नहीं। अब ये खबर मैं आपको दिखाता हूं। दाम गिरने से नाराज किसानों ने दस क्विंटल, दस क्विंटल टमाटर सड़क पर फेंके। मंडी में, मंडी में मिल रहा है एक रुपए किलो का भाव। आज जो टमाटर खरीद रहे हैं आप और हम, वो करीब करीब डेढ़ सौ रुपए का टमाटर जो है वो रेडी पटरी पर है। और जो अच्छी जगह पर आप चले जाओगे, सफल के अंदर या और रिलायंस के स्टोर या और अलग-अलग स्टोर के अंदर, वहां पर टमाटर दो सौ रुपए किलो तक पहुंच रहा है। तो ये देखिए आप, उसको किसान को अगर पैसा मिलता दो सौ रुपए किलो तो किसान टमाटर को फेंकता क्यों? एक रुपए किलो टमाटर का भाव मिला और इसीलिए टमाटर को फेंकना पड़ा। टमाटर के उचित दाम नहीं मिलने के कारण अपनी उपज को बाजार में फेंकने को मजबूर हुए किसान। ये पिछले साल इसी समय की खबर है, 6 अगस्त 2022 की खबर है। अब सुनिए किसान क्या कह रहा है। किसान कह रहा है दो एकड़, दो एकड़ में पचास हजार रुपए का खर्चा किया था। डोबी निवासी बालचंद्र ने बताया कि दो एकड़ में नौ हजार रुपए की दवाई, दस हजार रुपए का बीज, तीन हजार रुपए की सिंचाई, पानी सहित मजदूरी की राशि जोड़ने पर पचास हजार रुपए का खर्च आता है, जो कि निकालना मुश्किल हो रहा है। डोबी के किसान भगत जी ने बताया कि मैंने डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए नगद देकर के बटाई पर जमीन ली थी। अब लागत व मूल रकम निकालना मुश्किल हो रहा है। दो रुपए किलो भी टमाटर बिक नहीं रहा है। इसमें मंडी में ले जाकर के दो रुपए किलो टमाटर नहीं बिक रहा है। टमाटर को जो है पहले उगाना, जमीन जो है वो डेढ़ लाख रुपए में किराए पर इसने जमीन ली, खुद की जमीन भी नहीं थी, और उसके बाद में टमाटर उस पर उगाए, टमाटर उगाने में दवाइयों पर खर्चा किया, फिर टमाटर को तोड़ा, तोड़ने में मजदूरी दी और फिर टमाटर को किराया भाड़ा लगा करके ट्रैक्टर से मंडी में लेकर के गए और मंडी में ले जा करके बताया एक रुपए किलो टमाटर लेंगे, दो रुपए किलो टमाटर लेंगे, जो लागत थी वो भी नहीं निकल रही है। तो ये हालत है। ये कह रहे हैं कि तारबंदी करवाई, क्योंकि आवारा पशु इतने हैं, तारबंदी करवाई। किसान ने बताया कि मजदूरी, तारों की बंधवाई, कीटनाशक दवाई, छिड़काव, काफी लागत लग गई, जो कि निकालना मुश्किल हो गया है। अभी प्रति कैरेट में 25 किलो टमाटर निकल रहे हैं और यदि यही हाल रहा तो 500 कैरेट टमाटर नष्ट करने के सिवाय और कोई दूसरा सहारा नहीं है और कोई दूसरा जो है उपाय है नहीं। अब बताइए आप, अगर 200 रुपए किलो टमाटर बिक रहा है और उसका पैसा किसान की जेब में जा रहा है, तो 100-100 किलो टमाटर जो है वो किसान क्यों सड़क के ऊपर फेंक देगा? और एक किसान की कहानी है ये। आगे देखिए, मैं आपको और खबर दिखाता हूं। अब और कोई कुछ कहे कि ये तो पुरानी खबर बता रहे हो, पिछले साल की खबर बता रहे हो, इस साल तो जो है वो बारिश हुई है, तूफान आया है, आंधी पड़ी है और इसलिए जो टमाटर खराब हो गया, इसमें मोदी जी क्या कर लें? तो देखिए साहब, ये लीजिए आज की खबर, ये अभी की खबर, ये लीजिए अभी की खबर देख लीजिए। ये खबर है 19 मई 2023 की। 19 मई 2023 कितने साल पहले था? आज तारीख है 9 जुलाई, आज तारीख 9 जुलाई, 9 जुलाई ये आज तारीख है। 9 जुलाई से आप देख लीजिए आप 19 मई, करीब दो महीने पहले, दो महीने भी पूरे नहीं हुए, दो महीने पहले जो है वो टमाटर की कीमत कितनी रुपए थी? एक रुपए किलो टमाटर, एक रुपए किलो टमाटर बिक रहा था। और ये आज तक चैनल की खबर है, मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूं। गूगल पर आप इसी खबर का जो स्क्रीनशॉट लेकर के सर्च करके देख लीजिए, अगर गलत लगे तो मुझे कमेंट में बता करके जाना कि गलत खबर बताई। एक रुपए किलो लगी बोली तो भड़के किसान, सड़कों पर फेंका सैकड़ों किलो टमाटर। ये देखिए आप, सड़क के ऊपर टमाटर फेंक करके किसान जो है वो अपनी खाली जो है वो टेंपो लेकर के वापस चले गए। डीजल जो है वो कितने रुपए है, कीटनाशक है वो कितने रुपए है, जबकि मजदूरी कितने रुपए है, जमीन जो है वो किराए भाड़े पर ले रहे हैं और उसके बाद में एक रुपए दो रुपए किलो टमाटर बिक रहा है। अब आप कहेंगे कि चलो सारी बात सही है, लेकिन इसकी वजह क्या है वो भी समझा दो। दरअसल वजह यह है कि एक रुपए किलो टमाटर जो बिक रहा है वो बिल्कुल सही बात है, एक रुपए किलो टमाटर बिका था। यह भी सही बात है कि मौसम की बीमार पड़ी है, लेकिन एक गलत बात जो हुई है वो यह है कि सरकार के पास में कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि सरकार जब ये एक किलो, एक रुपए प्रति किलो टमाटर बिक रहा था तो इस टमाटर को ले ले और इस टमाटर को ले करके टमाटर को जो है वो उसकी, टमाटर का जो है वो रख रखाव उसको फ्रीज कर दे और उसके बाद में टमाटर जो है वो निकाल दे।
टमाटर जिसने रखा, जिसके पास में है अभी जो टमाटर जो चल रहा है, वो कुछ टमाटर बेंगलुरु से आ रहा है, कुछ जो महाराष्ट्र से बताया जा रहा है, बाकी टमाटर है नहीं। टमाटर की जो खेती बाकी होती थी हरियाणा के अंदर कुछ हिस्सों में, मध्य प्रदेश में कुछ हिस्सों में, यूपी के कुछ हिस्सों में, तो वो टमाटर अब आ नहीं रहा है और इसलिए जो है टमाटर की वजह से नुकसान हो रहा है। अब ये जो सरकार की ये ज़िम्मेदारी थी कि जो कम से कम जो है किसानों की फ़सल बर्बाद हो रही है तो उसको बचाने का काम करें, लेकिन सरकार जो है वो टमाटर बचाने की बजाय, किसानों को बचाने की बजाय यूसीसी पर काम कर रही है। यूसीसी लेकर क्या आओ, उससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। और सारे मुद्दे जो है वो चले हुए हैं और सरकार के जो समर्थक हैं, सरकार के जो चिंतक हैं, उनका ध्यान एक ही तरफ़ है कि किसी तरह से हिंदू मुसलमान जो है वो कम ना हो जाए। हिंदू मुसलमान के मुद्दे पर डिबेट अगर नहीं होती और अगर टमाटर पर, आलू पर, गाजर पर, मूली पर, इन पर डिबेट होती तो ना किसान को जो है मरना पड़ता, ना किसान को टमाटर फेंकना पड़ता और ना आपको दो सौ रुपए किलो का टमाटर खरीदना पड़ता। अब जो है व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर बताया जा रहा है दस अलग अलग तरीके की टमाटर सब्ज़ी में ना डालें तो आप ये ये डाल सकते हैं, ये चीज़ें डाल दीजिए, टमाटर की ज़रूरत नहीं है। सोचिए जरा इस बात को। आज़ादी के बाद में शायद पहली बार मैंने ऐसी खबर देखी है कि टमाटर के रोकने के लिए, टमाटर को रोकने के लिए बाउंसर लगाने पड़ रहे हैं। सच्चाई क्या है वो आपके सामने है। किसानों तक पैसा जा रहा है नहीं जा रहा है वो आपके सामने है। किस तरह के हालात हो गए हैं वो आपके सामने है। और अभी भी जो जानकार हैं वो अभी भी इस बात को कह रहे हैं कि अभी भी अगस्त तक कम से कम आपको करीब करीब जो है वो डेढ़ से दो महीने अभी भी इसी तरह से महँगा टमाटर खाना पड़ेगा, या अगर इतना महँगा टमाटर नहीं खा सकते हैं तो बगैर टमाटर के रहना पड़ेगा। ये सोचिए, ये सरकार की जो है वो आप इसको जो है सफलता कहेंगे, विफलता कहेंगे, क्यों नहीं जो है एक केंद्र के स्तर पर एक ऐसी पॉलिसी बने जिससे सब्जियों के दाम, जिसमें प्याज है, टमाटर है, नींबू है, हर बार जब भी सीजन की चीज आती है तो इतनी महँगी हो जाती है। क्यों नहीं जो है वो रखरखाव के ऊपर जो है वो सरकारें ध्यान देती हैं, क्योंकि टमाटर भी इसी तरह से किसान फेंकता है, प्याज भी इसी तरह से किसान फेंकता है, क्योंकि पैसा मिलता नहीं है और बाद में प्याज भी वही डेढ़ सौ रुपए किलो जाकर के बिकती है, टमाटर भी डेढ़ सौ, दो सौ रुपए किलो जाकर के बिकता है। इस बार यह हुआ है कि इस बार जो टमाटर है वो करीब करीब पचास साठ रुपए और ज्यादा चला गया है। टमाटर महँगा तो होता था लेकिन अस्सी सौ रुपए तक आकर के टमाटर रुक जाता था, लेकिन इस बार टमाटर और ऊपर जा रहा है। और जबकि दुनिया के अंदर हम चीन के बाद में दूसरे बड़े टमाटर पैदा करने वाले देश हैं। और बाकी आंकड़ों में जाऊँगा तो फिर आप जो है कंफ्यूज हो जाएँगे।
उसके बावजूद आज जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। तो बहरहाल आजाद भारत के पहले नजारे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र के नजारे, वाराणसी के अंदर महंगे टमाटर के नजारे जरा लीजिए और और लोगों तक भी पहुंचाइए। वो लोग भी इस सुख की अनुभूति करें, इस सुख को महसूस करें, ये बजता हुआ डंका वो सुने कि देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, उनके राज्य में, उनके संसदीय क्षेत्र में, उनकी डबल इंजन की सरकार में आज टमाटर तक को सुरक्षा देनी पड़ रही है। जो कह रहे थे कभी हिंदू खतरे में आ गया है, आज टमाटर खतरे में आ गया है। दो सौ रुपए किलो टमाटर, हिंदू नहीं, आज टमाटर खतरे में है। टमाटर तीन तीन किलो, तीन तीन लाख रुपए के टमाटर के जो है वो लूट हो रही है। ये सच्चाई देखिए, लोगों तक पहुंचाइए, शेयर करिए इस खबर को। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए Online न्यूज इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।